तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? तो गाइस आज आज हम करने वाले हैं अपना टाइम मॉड्यूल के बारे में और कि आप कैसे किसी भी अपने प्रोग्राम का जो एग्जीक्यूशन टाइम है वो आप निकाल सके। मतलब कि जो एग्जीक्यूशन टाइम, मतलब समझ रहे हो ना आप कि कितनी देर में आपके जो प्रोग्राम है वो एग्जीक्यूट हो रहा है। इससे आप ये भी पता लगा सकते हो कि भाई जो फॉर लूप है वो कितनी देर में काम कर रही है और while loop कितनी देर में काम कर रही है। ऐसे आप प्रोग्राम के किसी सेगमेंट तक का भी आप टाइम निकाल सकते हैं। इस वीडियो को देखने के बाद गाइज आप सीख जाओगे कि कैसे आप एग्जीक्यूशन टाइम निकाल सकते हैं किसी भी प्रोग्राम का, ठीक है, और किसी प्रोग्राम के सेगमेंट का भी, ठीक है। सेगमेंट इन द सेंस कि सिर्फ इतने हिस्से का एग्जीक्यूशन टाइम निकालना है तो आप छोटे से हिस्से का भी निकाल सकते हैं अगर आपको निकालना है तो, ठीक है। तो सबसे पहले गाइज अपना एक फ़ाइल बना लेते हैं, टाइम। टाइम गाइज ध्यान रखना कि भी जो आपका जो फाइल का नेम है ना वो किसी मॉड्यूल से मैच नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर जो हम मॉड्यूल यूज़ करने वाले हैं उसका हम नाम ही टाइम है, तो हम बिल्कुल करेक्ट बिल्कुल सेम टाइम नाम का मॉड्यूल हम नहीं रख सकते। तो वैसे भी हमारा तो टाइम नाम का मॉड्यूल होगा नहीं, क्योंकि हम स्पेस डालेंगे और यहाँ पर tutorial नंबर लिखेंगे यहाँ पर थर्टी वन, ठीक है, thirty one dot P Y, ठीक है। तो गाइज़ हमने यहाँ पर पी वाई लिख लिया है। अब गाइज़ हमारी जो फाइल है वो बन चुकी है, ठीक है। यहाँ पर हम फटाफट से यहाँ पर टॉपिक लिख लेते हैं, ठीक है। तो गाइज़ हमने टॉपिक लिख लिया टाइम मॉड्यूल, ठीक है। तो अभी हमें क्या करना है, हमें इंपोर्ट करना है, import time, import time. Guys मैंने आपको इंपोर्ट का बता ही रखा कि कैसे आप किसी मॉड्यूल्स को इंपोर्ट कर सकते हैं, ठीक है। जो टाइम मॉड्यूल है गाइज वो इनबिल्ट मॉड्यूल है, उसको आपको इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। स्पेशली कि आप पिप कमांड देके इंस्टॉल करोगे, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। तो गाइज यहाँ पर आप अगर आप निकालना चाहते हैं कि जो while loop है वो जल्दी काम करती है या फिर फॉर लूप, तो फटाफट से मैं एक बार दो लूप क्रिएट करता हूँ यहाँ पर। तो फॉर लूप क्रिएट करता हूँ, फॉर आई इन रेंज, ठीक है गाइज। मैंने जो रेंज है ना वो ज़ीरो से ट्वेंटी फाइव तक की रेंज निकाली है आई के अंदर, और अभी मैं चलाऊँगा कि प्रिंट, ठीक है, प्रिंट में मैं करवाऊँगा प्रिंट सब्सक्राइब नाउ, ठीक है, प्रिंट सब्सक्राइब नाउ, ठीक है। तो ये मैंने किया है फोर के अंदर, ठीक। अब मैं कराने वाला हूँ यही काम सेम टू सेम वाइल के अंदर, वाइल आई इक्वल ज़ीरो, ठीक है। एक आई इंटीजर ले लिया है मैंने जो कि ज़ीरो है जिसकी वैल्यू। अब जब तक आई जो है वो छोटा है ट्वेंटी फाइव से, ठीक है, आई जो है छोटा है ट्वेंटी फाइव से, तब कॉलन लगाएंगे, कॉलन लगा के अंदर जाएंगे इंडेंटेशन के अंदर, और यहाँ पर हम लिखेंगे अपना जो code है, मैं इसको कॉपी कर देता हूँ डायरेक्ट, ठीक है। मैं इस लाइन की कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो ये हमारा code है, ये चलेगा, ठीक है। लेकिन गाइस ध्यान रखना आई प्लस इक्वल वन, इंक्रीमेंट तो देना ना यार, आई के अंदर इंक्रीमेंट नहीं दोगे तो ये लूप इनफाइनाइट हो जाएगी, ठीक है। तो मैं जैसे ही इसको गाइज यहाँ पर रन करता हूँ, रन python फाइल, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सब्सक्राइब नाउ, सब्सक्राइब नाउ, पच्चीस बार तो इसने लिखा और पच्चीस बार इसने, तो टोटल पचास बार लिखा, ठीक है। लेकिन मेरे को टाइम निकालना कि फॉर लूप ने पहले लिखा या while loop ने पहले लिखा, ठीक है। तो कैसे निकालेंगे, हमने गाइस टाइम मॉड्यूल को इंपोर्ट कर लिया, ठीक है। तो सबसे पहले हम एक वेरिएबल लेंगे इनिशियल, इनिशियल, इनिशियल टाइम, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, इनिशियल टाइम को, इनिशियल टाइम के अंदर जो अभी टिक चल रहे होंगे ना वो निकाल के इसके अंदर सेव करूँगा। इसका मतलब है कि एक मिनट में आपको समझाता हूँ अच्छे से, पहले मैं एक बार लिख लेता हूँ टाइम, ठीक है गाइस। ये मैंने लिखा है कि टाइम डॉट टाइम, ये क्या करेगा गाइस, इस इनिशियल टाइम के अंदर ना जो अभी इनिशियल टाइम चल रहा हुआ ना वो टाइम रिटर्न करेगा, ठीक है। फुल मतलब कि वो ना बिल्कुल करेक्ट टाइम रिटर्न करता है, बिल्कुल करेक्ट, ठीक है। मैं आपको प्रिंट करवा के दिखा देता हूँ यहाँ पर प्रिंट, ठीक है, इनिशियल टाइम, ठीक है, प्रिंट इनिशियल टाइम। अगर मैं इसको रन करता हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हो बिल्कुल कितना एक्यूरेट है, ठीक है। और ये काम गाइज मिली सेकंड्स के अंदर होता है, तो बिल्कुल एक्यूरेट है ये, बहुत ज़्यादा एक्यूरेट है ये, ठीक है। तो गाइज हम क्या करेंगे, एक यहाँ पर फॉर लूप स्टार्ट होने से पहले हम एक इनिशियल टाइम लेंगे कि भाई अभी जो टाइम है ना वो ये है, और जब फॉर लूप ख़त्म होगी, जब फॉर लूप ख़त्म होगी तब हम एक और टाइम लेंगे, मतलब कि जब हम प्रिंट करेंगे प्रिंट, और यहाँ पर मैं लेता हूँ एफ स्ट्रिंग लेता हूँ, और एफ स्ट्रिंग के अंदर हम डालेंगे यहाँ पर time taken by for loop is, ठीक है, time taken by for loop is. अब हम यहाँ पे गाइस यहाँ पर ये लगाएंगे, यहाँ हम क्या करेंगे, जो अभी हमने टाइम, जो अभी टाइम चल रहा है, मतलब कि टाइम डॉट टाइम, ठीक है, time dot time minus initial time, minus initial time, ठीक है। तो ये क्या करेगा, जो अभी टाइम चल रहा है ना उसको माइनस कर देगा इनिशियल टाइम में से। तो जो इस, इस सेगमेंट का टाइम है ना कि ये सेगमेंट कितनी देर में एग्जीक्यूट हुआ है, तो हमारे पास वो आ जाएगा, तो हमारे पास वो आ जाएगा। तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं सेकंड्स। तो यहाँ पर गाइस हमने फॉर लूप का तो निकाल लिया। अब मैं सेम to सेम इसको ना कॉपी करके यहाँ पर while loop में भी पेस्ट कर देता हूँ while loop के नीचे। लेकिन इसके लिए हमें इनिशियल टाइम अलग चाहिए कि मतलब यहाँ पर मैं ना इनिशियल, इनिशियल टाइम दोबारा कर लेता हूँ। यहाँ पर initial time equal to time dot time, ठीक है। तो अभी जो टाइम चल रहा होगा ना वो इसके अंदर फिर से आ जाएगा, और फिर ये क्या करेगा, दोबारा से वही काम करेगा जो ऊपर किया है, ठीक है। यहाँ पर मैं फोर की जगह वाइल लिख देता हूँ, ठीक है। अब ये गाइस क्या करा, इसने जो अभी टाइम चल रहा है उसको अभी इनिशियल टाइम के अंदर सेव कर लिया, ठीक है। उसके बाद जब ये while loop ने अपना काम ख़त्म करा, उसके बाद इसने क्या किया कि जो हमारा इनिशियल टाइम था, जब जो टाइम था उसको इसने माइनस कर दिया जो अब टाइम चल रहा है उसमें से, तो हमारी जो वैल्यू आएगी वो आएगी कि इसमें कितना टाइम लगा ये सब कुछ होने में, ठीक है। तो यार गाइस थोड़ा छोटा सा लॉजिक है, ज़्यादा कुछ ऐसा लॉजिक नहीं है कि बहुत बड़ा लॉजिक है, नहीं, ठीक है। तो ये आप समझो इसमें हो क्या रहा है, इसने क्या किया स्टार्टिंग में, जो अभी इसी इस वक्त जो टाइम चल रहा है ना वो इसने इसको रिटर्न कर दिया, वो इसने इसको रिटर्न कर दिया कि भाई अभी ये टाइम चल रहा है, ठीक है। और फिर हमने क्या किया, जब ये काम पूरा हो गया तो उस वक्त जो टाइम चल रहा है ना उसमें से हमने माइनस कर दिया ये वाला टाइम, इनिशियल टाइम, ठीक है, स्टार्टिंग का टाइम, तो हमारे पास वो टाइम आ जाएगा जितनी देर में ये काम हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर गाइज मान लो गाइज अभी एक बजा मैं एक आपको एग्जांपल दे रहा हूँ कि ये कैसे होता है, ठीक है। एक एग्जांपल है, ये रियलिटी नहीं है। रियलिटी में जो अभी टाइम चल रहा होता है टिक्स वो जाती हैं इसके अंदर, ठीक है, जो भी टिक्स चल रही होती है, ठीक है। तो अभी ध्यान देना कि अब मान लो एक बजा हुआ, क्या बजा हुआ, एक, ठीक है। तो इसने इनिशियल के अंदर एक सेव कर दिया कि भाई एक बजा हुआ, ठीक है। तो ये फॉर लूप मान लो तीन घंटे के अंदर चली है, क्या ये फॉर लूप अभी तीन घंटे के अंदर चली है, तो यहाँ पर क्या होगा, एक यहाँ पर बजा हुआ था, फिर तीन घंटे इसने ले लिए, ठीक है। कितने बज गए, चार। तो इसने क्या किया, टाइम डॉट टाइम, मतलब जो अब का टाइम, अब तो चार बजे हुए हैं, तो चार बजे का time minus initial time, initial time मतलब जो इनिशियल था, मतलब उसमें से एक, एक बजा था ना वो, तो एक घंटा और ये चार घंटे, ठीक है। तो चार में से एक माइनस करें तीन, तीन घंटे आपके पास टाइम आया कि ये जो लूप है ना वो तीन घंटे के अंदर एग्जीक्यूट हुई है। तो गाइज हम इसको रन करके देखते हैं, देखें while loop तेज़ थी या फॉर लूप तेज़ थी। तो गाइज यहाँ पर आया हमारा zero point zero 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 one three nine, ठीक है। और इसका देखते हैं अपने इसका, और zero point zero zero one eight. तो जो हमारी फोर लूप है गाइज, इसने थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लिया है, बहुत थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लिया है। While loop और फॉर लूप का गाइज ये डिपेंड भी करता है कि आप किस एनवायरनमेंट में है, पीसी कितना हीट है, कितनी प्रोसेसिंग चल रही है बैकग्राउंड के अंदर, ठीक है। तो उस हिसाब से ये स्पीड में काम करते हैं और इनमें टाइम जो है वो डिफरेंस आता रहता है, ठीक है। ये कोई ज़्यादा बड़ा टॉपिक तो था नहीं कि हमने बहुत सारी प्रोसेस की है इसके अंदर और फिर हम टाइम निकाल रहे हैं, छोटा सा टाइम निकाला बहुत। तो मैंने आपको जस्ट बताया कि आप कैसे टाइम निकाल सकते हैं किसी भी एग्जीक्यूशन का, ठीक है। तो गाइज़ अगर आपको लोकल टाइम चाहिए, local time in the sense कि आपको अभी का टाइम चाहिए कि अभी क्या टाइम हो रखा है, रियल टाइम, ठीक है। तो आप क्या करोगे, तो उसके लिए गाइज़ मैं एक टाइम लेता हूँ, लोकल टाइम, एक वेरिएबल लिया है मैंने लोकल टाइम के नाम से, ठीक है। तो अभी आपको क्या करना है, इसके सामने लिखना है आपको time dot A S C time, ठीक है। ये लिखने के बाद आपको लगाना है गाइज ब्रैकेट, क्या लगाना है, ब्रैकेट। इसके अंदर गाइज लिखना है आपको टाइम डॉट लोकल टाइम, क्या टाइम डॉट लोकल टाइम, फिर ब्रैकेट लगाना और फिर इसके अंदर आपको लिखना है टाइम डॉट टाइम, ठीक है, टाइम डॉट टाइम। अब ये क्या करेगा गाइज, ये जो टाइम डॉट टाइम है ना, ये इसके अंदर जो अभी टाइम चल रहा होगा उसकी टिक्स, मतलब कि जो चल रहा होगा वो रिटर्न करके देगा। ये जो लोकल टाइम है ये उसको टाइम के अंदर जिस फॉर्मेट में हम देखना पसंद करते हैं कि भाई इतने बज के इतने मिनट हुए हैं, तो ये उस टाइम में इसको कन्वर्ट करेगा और फिर क्या रिजल्ट मिलेगा वो मैं अभी आपको शो करवाता हूँ। प्रिंट लोकल टाइम, ठीक है, प्रिंट लोकल टाइम, ठीक है। जैसे मैं इसको रन करता हूँ अभी यहाँ पर, तो हमारे पास क्या आया यहाँ पर देखते हैं, अभी नीचे चलते हैं। यहाँ पर आएगा गाइस हमारे पास सैटरडे अप्रैल ट्वेंटी थ्री और यहाँ पर अठारह बज के बीस मिनट हुए हैं, फोर्टी थ्री सेकेंड और टू थाउजेंड ट्वेंटी टू, ठीक है। तो ये हमारा टू थाउजेंड ट्वेंटी टू चल रहा है गाइज। अभी आपको समझ आ ही रहा होगा मैं जो बता रहा हूँ, ठीक है। तो गाइज ऐसे आप टाइम के साथ भी खिलवाड़ कर सकते हैं रे बाबा। अभी गाइज मैं आपको क्या करता हूँ, मैं इसको ना एक सेकंड के लिए कमेंट आउट करता हूँ। अ, मैं अभी थोड़ी देर के लिए इसको कमेंट आउट करता हूँ। मैं आपको सिखाता हूँ कि आप प्रोग्राम को कैसे पोज कर सकते हैं, पोज इन द सेंस कि आप प्रोग्राम को कैसे रोक सकते हैं, ठीक है। तो एक फंक्शन है गाइस टाइम डॉट स्लीप, ये टाइम मॉड्यूल के अंदर ही है। तो जब भी आप इस फंक्शन को यूज़ करना चाहें आपको टाइम मॉड्यूल को इंपोर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये कैसे करोगे गाइस, यहाँ पर आप टाइम डॉट स्लीप लिखोगे। यहाँ पर अगर आप गाइस लिखते हो वन, तो ये एक सेकेंड के लिए, एक सेकेंड के लिए यहाँ पर प्रोग्राम को रोक देगा। क्या करेगा, यहाँ पर प्रोग्राम को रोक देगा, ठीक है। तो ये जो हमारा लो है पच्चीस सेकंड का चलेगा, ये हमारा, ये हमारा पच्चीस सेकंड तक चलेगा। कैसे चलेगा, अभी देखो while loop चलेगी यहाँ पर, पहले तो आई जीरो होगा, यहाँ पर while loop चलेगी, ठीक है। While loop चलने के बाद यहाँ पर एक सेकंड के लिए प्रोग्राम जो है रुक जाएगा, ठीक है। ये हम गेम के अंदर भी यूज़ करते हैं गाइस, जब आपको पोज करना हो तो सब कुछ पोज हो जाता है ना, वो गेम के अंदर भी हम ये यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो गाइस जो प्रोग्राम है वो बिल्कुल पोज हो जाएगा, टाइम डॉट स्लीप प्रोग्राम बिल्कुल पोज हो जाएगा। कितनी देर के लिए, यहाँ पर आप सेकंड्स लिखोगे, क्या लिखोगे, सेकंड्स की कितनी देर के लिए आपको पोज करना है, स्टॉप करना है, स्लीप करना है, प्रोग्राम को सुलाना है, ठीक है। एक सेकंड बाद जो प्रोग्राम है वो फिर से उठेगा और ये अपनी स्टेटमेंट, आगे की जो स्टेटमेंट उसकी तैयार कर देगा, ठीक है। फिर प्रिंट करेगा सब्सक्राइब नाउ और आई में इंक्रीमेंट होगी, फिर वाइल वाइल पर जाएगा और यहाँ पर फिर सो जाएगा एक, एक सेकंड के लिए, ठीक है। मैं आपको रन करके दिखाता हूँ, देखो हर सेकंड में ये प्रिंट होगा subscribe now, subscribe now, subscribe now, ठीक है। तो ये क्यों रहा है, हर एक सेकंड के लिए जो प्रोग्राम है वो सो रहा है, ठीक है, जो प्रोग्राम है वो सो रहा है, ठीक है। अभी हम क्या करते हैं, इसको बंद करते हैं, इसको ये पच्चीस सेकंड लेगा पूरी की पूरी। तो गाइज़ इतना काफ़ी था आज के लिए, और मिलते हैं फिर आपको गाइज़ नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तब तक के लिए guys bye, see you in next video. Guys channel को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें, शेयर जरूर करें अपने दोस्तों के साथ जो भी python सीखना चाहता हो। गाइज़ बहुत अच्छे अच्छे ट्यूटोरियल्स आने वाले हैं, मैं आपको बता रहा हूँ पहले ही कि इतनी सारी चीज़ सिखाने वाला हूँ ना गाइज़ मैं, कि आप कहोगे वाह यार मज़ा आ गया, एक चैनल पर इतना सारा कंटेंट, मज़ा आ गया, ठीक है। जावा करेंगे हम, सी प्लस प्लस करेंगे हम, बहुत सारी लैंग्वेजेस भी हम कंप्लीट करेंगे और सारे कोर्सेज करेंगे हम अच्छे से। और गाइज projects बनाएंगे, गेम्स बनाएंगे और कुछ एप्लीकेशंस भी बनाएंगे, रियल वर्ल्ड एप्लीकेशंस, और काफ़ी सारी चीज़ बनाने वाले हैं गाइज। फिर मिलते हैं गाइज आपको फिर नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Bye, see you in next video.